डॉक्टर संजय जायसवाल जी को मंच पे बुला रहे हैं।
कांग्रेस बेचारी 7 सालों से बेरोजगार बैठी हुई है और उनके बेरोजगारी का कारण प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं।
पूरे देश में कांग्रेस बेरोजगार हो चुकी है।
आज 17 सितंबर है। आज pm modi का जन्मदिवस मनाया जा रहा है पूरे देश में और साथ ही साथ बिहार में विश्वकर्मा पूजा भी मनाया जा रहा है।
अब ये कलाकार इन्हें मोमेंटो शॉल देकर के सम्मानित किया जाए।
आज श्री नरेंद्र मोदी का 71वां जन्मदिन है। इसको लेकर के पूरे देश में बीजेपी हर्षोल्लास के साथ जन्मदिवस को मना रही है और कई सांस्कृतिक कार्यक्रम और जो वैक्सीनेशन ड्राइव है वो चलाया जाएगा।
इसके बाद देखिएगा सांस्कृतिक कार्यक्रम, हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री जी का जन्मोत्सव है, लेकिन उन्होंने कहा, जैसा कि यशस्वी ने बताया कि सेवा और समर्पण के भाव लिए हम तो देशभक्ति वातावरण में हम लोग आज चलेंगे।
वहीं आज आपको बता दें कि बिहार के और साथ ही साथ देश के विपक्षी पार्टी जो कांग्रेस है वो पूरे देश में बेरोजगार दिवस के रूप में मना रही है इसको। वहीं लगातार जिस तरह से हम बात करें बेरोजगारी दिवस ट्विटर पे भी लगातार ट्रेंड कर रहा है और कई लोग pm modi से नौकरी भी मांग रहे हैं।
ताली तो बजे भैया, कुछ तो लगे कि हम बैठे हैं।
वहीं इसको लेकर के आज हमने इस कार्यक्रम में जीवेश मिश्रा जो कि बिहार सरकार के बीजेपी कोटे से मंत्री हैं, इसको लेकर के हमने बात किया और कहा कि पूरे देश में जहां एक तरफ बीजेपी नरेंद्र मोदी का जन्मदिवस को मना रही है पूरे हर्षोल्लास के साथ, वहीं कांग्रेस बेरोजगारी दिवस के रूप में मना रही है इसको।
हाँ, ये बात, तालियां बजे। कलाकार को बस ताली देरी सवारी होती है। चलिए कृतिका गौतम,
तो साथ ही साथ जीवेश मिश्रा ने कहा कि क्या आपको नहीं लगता है कि कांग्रेस अब बेरोजगार हो गई है, कांग्रेस अब बेरोजगारी दिवस छोड़ करके कुछ मनाने लायक अब नहीं बची है।
आप सबके आशीर्वाद से ये देश में बड़े नाम कर रहे हैं ये कलाकार।
तो वहीं बीजेपी की तरफ से एक बड़ा हमला किया गया है वहीं कांग्रेस पे।
और आज आप सुनेंगे तो भी आपको लगेगा कि ये अपने अपने फन के माहिर हैं।
कांग्रेस भी लगातार बेरोजगारी दिवस को लेकर के ट्विटर पर ट्रेंड करा रही है। वहीं अब अगर बात करें बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल से भी इसको लेकर के हमने बात की और कहा कि कांग्रेस पूरे देश में बेरोजगारी दिवस के रूप में मना रही है।
चलिए, अपूर्वा सृष्टि है, अपूर्वा सृष्टि है, प्रियदर्शी है,
तो संजय जायसवाल का साफ तौर पे कहना था कि कांग्रेस अब पूरी तरह से बेरोजगार हो गई है, 7 साल से बेरोजगारी दिवस ही मना रही है, क्योंकि जब से पीएम बने हैं नरेंद्र मोदी तब से कांग्रेस पूरे भारत की बेरोजगार हो गई है।
भावना एक ही है, दूरदृष्टि है। ताली तो बजे। नीलम कंठी,
तो लगातार तस्वीरें हम के माध्यम से आपको हम समझा रहे हैं क्या कुछ हो रहा है।
नीलम कंठी,
लेकिन अब दो बयान हैं, एक बिहार सरकार के बीजेपी कोटे से मंत्री जीवेश मिश्रा का बयान है, वो कांग्रेस पर बड़ा हमला कर रहे हैं, और दूसरी तरफ बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल हैं, उनका क्या कुछ कहना है कांग्रेस जो कि बेरोजगारी दिवस के रूप में इसको पूरे देश में मना रही है।
देखिए हमारा महाअभियान आपके कोरोना टीकाकरण का शुरू हुआ है और इन्होंने एक आइटम कोरोना नेत्र भी लेकर के आया है, उसे भी आप देखेंगे। आज बिहार इतिहास रचने जा रहा है।
वहीं देखिए क्या कुछ कह रहे हैं।
यशस्वी प्रधानमंत्री जी का गुणगान इंद्रदेव अपने इंद्रासन पर विराजमान होकर के कर रहे हैं।
और उसके बाद प्रधानमंत्री के तौर पे हर गरीब के घर में कैसे सुविधाएं पहुंचाए उसकी एक पूरी प्रदर्शनी है। और माननीय प्रधानमंत्री जी के जो सेवा के कार्य गरीबों के लिए हैं, इसलिए भाजपा ने यह निर्णय लिया है कि हम 20 दिनों तक लगातार हर स्थानों पर हर जिले में कुछ ना कुछ सेवा के कार्य करके प्रधानमंत्री जी को धन्यवाद देंगे।
और हम तो सचमुच अटल के सिपाही, अटल पथ पे चलने वाले, अटल के अनुयायी, और बड़े ही आदर के साथ अब हम अपने अतिथियों को बड़े ही
टी स्टॉल भी लगाया गया प्रधानमंत्री के नाम।
बिल्कुल, जिस चीज़ के लिए 2014 में चर्चा हुई और जो मजाक उड़ाया गया, तो आज भी हम प्रधानमंत्री जी की पहचान नमो टी स्टॉल से करते हैं।
आदर के साथ आमंत्रित कर रहे हैं अपने प्रदेश अध्यक्ष माननीय डॉक्टर संजय जायसवाल जी को। बड़े ही आदर के साथ हम
सर, रोजगार पर राजद घेरना शुरू कर चुकी है, पोस्टर लगा दिया है, क्या हुआ तेरा वादा?
अपने प्रदेश अध्यक्ष
नहीं, कांग्रेस बेचारी 7 सालों से बेरोजगार बैठी हुई है और उनके बेरोजगारी का कारण प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं। इसीलिए प्रधानमंत्री जी के नरेंद्र मोदी जी के जन्मदिवस पर पूरी कांग्रेस बेरोजगार हो गई, इसलिए बेचारे कर रहे हैं।
सर, क्या क्या कार्यक्रम आज मनाया जा रहा है pm modi के इस अवसर पर, जन्मदिन के इस अवसर पर?
बड़े पैमाने पर पार्टी कार्यकर्ता के साथ साथ आम जन प्रधानमंत्री जी के जन्मदिवस के अवसर पर मंदिरों में पूजा अर्चना करके उनके दीर्घायु होने की कामना कर रहे हैं। उनके जीवन पर एक जीवन वृत्त बनाया गया है, एक प्रदर्शनी लगाया गया है। उनका संपूर्ण जीवन लोगों के लिए शिक्षाप्रद है, इसलिए पार्टी कार्यकर्ताओं ने इसको भी लगाया है और बड़े पैमाने पर इसका लाभ आम जन को भी मिलने वाला।
कांग्रेस इसको लेकर के बेरोजगारी दिवस मना रही है, एक तरफ pm modi का जन्मदिन दिवस मनाया जा रहा है पूरे देश में।
अच्छा, आपको ऐसा नहीं लगता है कि पूरे देश में कांग्रेस बेरोजगार हो चुकी है? अब उनके लिए बेरोजगारी छोड़ के कोई और दिवस मनाने की गुंजाइश कहाँ?
तो आपने देखा कि बिहार सरकार के मंत्री, बीजेपी कोटे से मंत्री हैं जीवेश मिश्रा, उनका कहना है कि देश में बीजेपी हर राज्य में अलग अलग तरह से pm modi का जन्मदिवस को मना रही है। वहीं जब बेरोजगारी को लेकर के बात किया कि कांग्रेस बेरोजगार दिवस मना रही है, तो उन्होंने कहा कि क्या आपको नहीं लगता है कि कांग्रेस देश में बेरोजगार हो गई है? तो लगातार आप देखते रहें the India top. अभी हम मौजूद हैं बीजेपी कार्यालय में, जहां हमने अभी बात किया है बिहार सरकार के मंत्री बीजेपी कोटे से जीवेश मिश्रा से। उनका साफ तौर पर कहना है कि पूरे देश में pm modi का जो जन्मदिवस है हर्षोल्लास के साथ मनाया जा रहा है। कार्यक्रम शुरू होने वाला है। यहाँ पे अभी मौजूद हैं रविशंकर प्रसाद, जो कि भारत सरकार के पूर्व केंद्रीय मंत्री हैं, नंदकिशोर यादव हैं जो कि बीजेपी के वरिष्ठ नेता, कद्दावर नेता हैं, और तमाम लोग यहाँ पे आए हुए हैं। इसी के साथ अब अलविदा लेना होगा, फिर मिलते हैं जल्दी ही आपसे। देखते हैं the India top. धन्यवाद।